मैं ये कह रही हूं कि विश्व स्तर पे हमें वो वजूद क्यों नहीं दिया जा रहा है? कमला हैरिस जी ने अफ्रीका और इंग्लैंड की मीटिंग्स के बारे में सोशल मीडिया पर डाला, हमारी मीटिंग के बारे में क्यों नहीं डाला? हमें अफगानिस्तान की बातों से क्यों दरकिनार करके रखा गया था? 2019 में हम गए थे, हमने वहां पर हाउडी मोदी और अब की बार ट्रंप सरकार किया था। आज देखिए किस तरह के लोग वहां पर मोदी जी से मिल रहे हैं, टॉप नॉच सीईओज भी नहीं मिल रहे हैं। जिन लोगों से वो मिलकर आए थे उन्होंने एक ढेले का पैसे का इन्वेस्टमेंट नहीं किया। पेट्रोनेट ने ढाई लाख करोड़ रुपया दिया, हम तो पेट्रोनेट को ही बेच रहे हैं। तो मेरा यह मानना है कि अब थोड़ा सुर्खियों से निकल के भारत के सामरिक हितों की बात हर मंच पर हर वक्तव्य में करनी पड़ेगी, क्योंकि अमेरिका ने ऑकस बनाकर क्वाड को दोयम दर्जा देने का काम किया है और यह बिल्कुल नाकाबिले तारीफ है, यह बिल्कुल हमें गुजार नहीं होना चाहिए।
ठीक है, मतलब आप कह रही हैं कि प्रधानमंत्री का यह दौरा सक्सेसफुल होगा, उस पर बड़ा आपको संशय है। ठीक है, ओके। सुधांशु त्रिवेदी जवाब, जवाब सुधांशु त्रिवेदी जवाब, एक एक पॉइंट का जवाब सुधांशु त्रिवेदी।
जब तक आपकी दौरे हुकूमत थी, जिस इलाके को क्वाड कहते हैं उसको कहा जाता था एशिया पैसिफिक, आज कहा जाता है इंडो पैसिफिक। और अमेरिका ने भी अपनी कमांड का नाम बदलकर इंडो पैसिफिक कमांड कर दिया है। यह अपने आप में भारत के बढ़ते हुए क्षेत्रीय वर्चस्व का प्रतीक है। दूसरी बात मैं यह कहना चाहूंगा कि भाई उनको यह भी याद रखना चाहिए सुप्रिया जी को कि क्वाड की अवधारणा कब आई थी? मनमोहन सिंह के जमाने में 2007 में यह कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था। तो ऐसा नहीं कि यह कोई हमारा ही विचार था, यह तो बाई पार्टीशन होना चाहिए। जैसे आप अमेरिका में देखिए, रिपब्लिकन राष्ट्रपति हो या डेमोक्रेट राष्ट्रपति हो, आतंकवाद को लेकर और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर उनकी नीति में किंतु परंतु नहीं होता है। सुप्रिया जी की पार्टी के साथ समस्या यह है कि इनकी आंखों पर जो फोटो चढ़ी है उसके बियॉन्ड वो देखना ही नहीं चाहते। ये कह रहे हैं धेले भर का भारत को फायदा नहीं हुआ। आज भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 642 बिलियन डॉलर से अधिक है। ये धेला भर नहीं नजर आ रहा है क्या आपको?